यही मुझे लगता है आधार कहीं ना कहीं बना था, क्योंकि 29 दिसंबर वो तारीख थी जब यहाँ पर नीतीश कुमार ने जेडीयू की राष्ट्रीय स्तर पर दिल्ली में बैठक बुलाई थी और उसी ही बैठक में ललन सिंह से पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद का इस्तीफा उनसे मांग लिया था। अब जब इस्तीफा ललन सिंह ने उस उस वक्त दिया था तो यहाँ पर जो चर्चाएँ थी वो ये थी कि ललन सिंह की जो नज़दीकियाँ हैं वो इन दिनों यहाँ आरजेडी के साथ बढ़ रही है, चाहे क्या कहें कि तेजस्वी यादव के साथ नज़दीकियाँ बढ़ रही हैं और नीतीश कुमार को ये जानकारी मिली है कि ललन सिंह उन्हीं की पार्टी के विधायकों को आरजेडी में शामिल करा सकते हैं। अब ये अफवाह ही थी या वाकई में कोई बात थी, इसकी अभी तक हालांकि कोई पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि ये एक मजबूत आधार बना था। अब जब नीतीश कुमार ने इस्तीफा लिया तो उन्होंने कहा कि ललन सिंह को अब चुनावों में व्यस्त रहना है, लोकसभा चुनाव वे लड़ते नजर आएंगे, इसीलिए लोकसभा पर वे अपनी जो है ध्यान केंद्रित कर पाए, इसलिए उनसे ये जिम्मेदारी ले ली जाती है। अब देखिए कि ललन सिंह की इस समय जो पूरा जो सियासी समीकरण Bihar में इस समय बैठ रहा है, जो इस समय भूचाल है, जो इस समय स्थिति बनी हुई है, उसमें ललन सिंह वाकई में एक बड़ी भूमिका निभाते नजर आ सकते हैं। क्योंकि देखिए जिस तरीके से 122 का जादुई आंकड़ा Bihar विधानसभा में यहाँ बीजेपी ने जेडीयू और हम पार्टी के साथ यानी हिंदुस्तान आबाद मोर्चा को साथ करके 128 तक पहुंच गए हैं। इससे ही कवायद में यहाँ महागठबंधन भी जुटा था, तेजस्वी यादव भी इस कवायद में जुटे थे कि किसी तरीके से यहाँ पर जो अन्य विपक्षी दल है, चाहे उनके साथ Congress हो या महागठबंधन में जितने भी सहयोगी दल हैं, मिला करके कम से कम 122 विधायक ले लिए जाए। अब जिस तरीके से आपने यहाँ पर जिक्र किया ललन सिंह का, जो Rahul Gandhi पर बयान दिया गया उसे लेकर के, अब इसमें आप ये देखिए कि ललन सिंह कि ललन सिंह को लेकर जो बातें चल रही थी कि तेजस्वी यादव के साथ उनकी नज़दीकियां है, तेजस्वी यादव से वे इस तरीके से इस तरीके से संपर्क में हैं कि अपनी ही पार्टी के विधायक वे यहाँ आरजेडी में लेकर के चले जाएंगे, तो ऐसा नजर आ रहा है इस पूरी स्थिति से वर्तमान में कि ललन सिंह कहीं ना कहीं मन तो बना चुके हैं कि वे आरजेडी के साथ जाएंगे, लेकिन ललन सिंह अगर यहाँ पर भी अपने यानी जेडीयू के विधायक आरजेडी में ले जाना चाहेंगे भी तो ऐसे विधायक अभी उनके समर्थन में आते नजर नहीं आ रहे हैं। अब जिस तरह से Rahul Gandhi को लेकर के बयान दिया है तो Rahul Gandhi के ऊपर बयान देने से वो ये दर्शाना चाहते हैं कि हाँ, मैं अभी भी जेडीयू के साथ हूं, मैं पूरी तरीके से पार्टी की विचारधारा के साथ हूं, पार्टी जिस दिशा में चलेगी मैं उस दिशा में साथ हूं।